सुप्रभात प्रिय विद्यार्थियों, गत वर्षा में, गत कक्षा में आपके साथ मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि बड़ा मध्यकालीन भारत है, उसके दो पार्ट हैं। एक का नाम सल्तनत काल, एक का नाम सल्तनतकालीन भारत है, दूसरे का नाम मुगलकालीन भारत है। सल्तनतकालीन भारत में से भी आपको तीन बड़े प्रश्न पूछे जाते हैं और मुगलकालीन भारत में से भी तीन बड़े प्रश्न पूछे जाते हैं। आज मैं आपके साथ मुगल काल पर विचार विमर्श करूंगा। मुगल काल के बड़ा पहले संस्थापक या मुगल राजवंश का प्रथम शासक कौन था, बाबर के बारे में बात करें। बाबर के बारे में बड़ा आपको कभी भी बड़ा प्रश्न नहीं पूछा जाता है। क्लास में प्रत्यक्ष रूप से होते हो जब तो बड़ा आपको यह भी बताया जाता है कि बाबर का जन्म कब हुआ, कहां हुआ और वो कहां से, ये पता आपको कहां से कहां आया, वह हिंदुस्तान क्यों आया और उसे हिंदुस्तान आने का निमंत्रण किसने दिया, उसने हिंदुस्तान में कितने महत्वपूर्ण युद्ध किए और उसका समाधि स्थल कौन सा है, उसका दरबारी विद्वान कौन सा है। यहां आपको क्या अति लघुरात्मक और लघुरात्मक प्रश्न ही पूछे जा सकते हैं। अगर मैं ये पहला प्रश्न आपके सामने यहां यक्ष करूं बाबर के बारे में, बड़ा आपको बाबर का जन्म नहीं पूछता है और जन्म स्थान भी नहीं पूछता है, इसके पिता का नाम भी नहीं पूछता है, इसकी माता का नाम भी नहीं पूछता है। इसका शुरुआत वो श्री गणेश कहां से करता है, वो भारत आगमन से ही करता है। वहां भारत आगमन पर आपको पहला एक प्रश्न ये पूछते हैं कि उन शासकों के नाम बताइए जिन्होंने बाबर को भारत आने का निमंत्रण दिया। यहां आपको तीन बात याद रखनी है। बाबर को भारत आने का निमंत्रण देने वाले तीन प्रमुख व्यक्ति कौन थे? कहते हैं एक तो था पंजाब का सूबेदार दौलत खां लोदी, पंजाब का सूबेदार दौलत खां लोदी। दूसरा था इब्राहिम लोदी का चाचा आलम खां। आलम खां आ जाए तब भी वही बात है और आलम खां लोदी आ जाए तब भी वही बात है। तीसरा मेवाड़ रियासत के शासक थे राणा सांगा। तीसरे थे मेवाड़ रियासत के शासक राणा सांगा। कहते हैं कि बाबर को भारत आने का निमंत्रण देने के पीछे इन तीनों ही शासकों के अपने निहित स्वार्थ थे। ये निहित स्वार्थ क्या थे? दौलत खां लोदी या इन तीनों को ही पता था कि जो शासक हिंदुस्तान पे आता है वो हिंदुस्तान की अतुल धन संपदा को लूटना चाहता है और अतुल धन संपदा को लूट करके वापस वह हिंदुस्तान से प्रस्थान कर जाता है। ऐसी ही सोच इन तीनों की थी, ऐसी मान्यता है।
दौलत खान लोदी उस समय पंजाब का शासक था। उसे पता था कि बाबर जब हिंदुस्तान पर आक्रमण करेगा तो हिंदुस्तान की राजसत्ता कमजोर हो जाएगी और वह पंजाब में अपने स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर लेगा। इसलिए उसका अपना व्यक्तिगत स्वार्थ था। आलम खान लोदी, यह इब्राहिम लोदी के चाचा थे। ये सोचते थे कि जब बाबर दिल्ली सल्तनत पर आक्रमण करेगा तो दिल्ली सल्तनत का ढांचा चरमरा जाएगा और इब्राहिम की राजसत्ता चली जाएगी और वो दिल्ली की सत्ता पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लेगा। राणा सांगा भी यही चाहते थे कि बाबर दिल्ली पर आक्रमण करेगा और यहां से लूट करके वापस चला जाएगा, दिल्ली की राजनीतिक सत्ता है वो जर्जर हो जाएगी और वह मेवाड़ का शासक दिल्ली की राजसत्ता पर अधिकार कर लेगा। कहते हैं कि तीनों ही उद्देश्यों से प्रेरित होकर के इन्होंने बाबर को भारत आने का निमंत्रण दिया। किंतु आधुनिक राजस्थान के इतिहासकार ये कहते हैं कि राणा सांगा ने बाबर को भारत आने का निमंत्रण नहीं दिया, लेकिन वो स्थिति थक के और स्वीकार नहीं, अस्वीकार नहीं कर सकते। कहते हैं, एक तरफ तो कहते हैं कि बाबर की आत्मकथा तजुक के बाबरी है, वो सबसे तार्किक पुस्तक है। बाबर अपनी आत्मकथा तजुक के बाबरी में साफ कहता है कि उसे हिंदुस्तान आने का निमंत्रण देने वाले शासकों में मेवाड़ के शासक राणा सांगा भी थे। या तो तजुक के बाबरी की तार्किकता को स्वीकार नहीं किया जाएगा या राजस्थान के इतिहासकारों के आधुनिक अनुसंधानों को। अवश्य जरूर है कि दोनों में मतभेद है, किंतु कहीं न कहीं इन तीनों व्यक्तियों की महत्वाकांक्षाएं थी जो बाबर को हिंदुस्तान आने का निमंत्रण दिया। बाबर बड़ा पानीपत के मैदान से पहले, पानीपत के मैदान से पहले या प्रथम युद्ध से पूर्व वह भारत पर पांच बार आक्रमण कर चुका था। वह बाहर आया और वापस चला गया। पहली बार उसने 1519 में बेजोर और भेरा पर आक्रमण किया था, वहीं वह सबसे पहले बारूद का उपयोग करता है। लेकिन आपको जो बतानी है, उस बाबर के भारत में चार प्रमुख युद्ध हैं बेटा। ये चार प्रमुख युद्ध कौन से हैं, यहां आपको ध्यान भी रखना है और दो पर आपको अति लघुरात्मक नहीं, लघुरात्मक प्रश्न पूछ सकता है। वो कौन कौन से हैं? पानीपत का प्रथम युद्ध और खानवा का युद्ध। पानीपत बड़ा बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। पानीपत पर आपको अच्छी तरीके से याद करना है। क्यों? पानीपत पर कैसे याद करना है कि मुगल राजवंश का उत्थान है वो पानीपत से ही होता है, और मुगलों की राजसत्ता सुदृढ़ है वो पानीपत से ही होती है, और मुगलों का पतन है वो पानीपत से ही होता है। प्रारंभ और उद्भव किससे? पानीपत के प्रथम युद्ध से होता है, और मुगलों की राजसत्ता सुदृढ़ पानीपत के द्वितीय युद्ध से होती है, और मुगलों का पराभव अर्थात पतन पानीपत के तृतीय युद्ध से होता है। पानीपत के प्रथम युद्ध, बाबर भारत में चार प्रमुख युद्ध लड़ता बढ़ा। पहला युद्ध पानीपत का प्रथम युद्ध, यह 21 अप्रैल 1526 को दिल्ली के शासक इब्राहिम लोदी और मुगल शासक बाबर के बीच होता है, जिसमें इब्राहिम लोदी की पराजय होती है। दूसरा युद्ध आपको अच्छी तरीके से याद करना है बेटा, उस युद्ध का नाम है खानवा का युद्ध। और कई बार लघुरात्मक प्रश्न यहीं से पूछता है, खानवा के युद्ध में राणा सांगा की पराजय के क्या कारण थे या बाबर की सफलता के क्या कारण थे। यह युद्ध 16 और 17 मार्च 1527 को बाबर और राणा सांगा के मध्य होता है। राणा सांगा के पास विशाल सेना होती है, लेकिन बाबर अपने राजनीतिक और कूटनीतिक कौशल से इस विजय को प्राप्त करने में सफल रहता है। और यहां बड़ा दो विधियों का प्रयोग किया जाता है, उन दोनों विधियों को आपको याद रखना है, जैसे इतिहास में तुलगुमा पद्धति और उस्मानी विधि के नाम से जाना जाता है कि यह तुलगुमा पद्धति क्या थी। तुलगुमा पद्धति और उस्मानी विधि, ये दो विधियां बाबर ने खानवा के युद्ध में उपयोग की थी और अक्सर यहां से भी प्रश्न पूछ लेता। तुलगुमा पद्धति क्या थी बड़ा और उस्मानी विधि क्या थी। तुलगुमा पद्धति में बड़ा सेना को तीन भागों में विभाजित कर दिया जाता था। कितने भागों में विभाजित कर दिया जाता था? तीन भागों में विभाजित कर दिया जाता था। एक भाग को बाएं से लड़ना पड़ता था, दूसरे भाग को दाएं से लड़ना पड़ता था और तीसरा भाग रिजर्व रख लिया जाता था। और जो भाग रिजर्व रखता था उसे जो भाग की थकावट आने पर उनके स्थान पर नियुक्त कर दिया जाता था। बाएं पक्ष और दाएं पक्ष को यह निर्देश दिए जाते थे कि वह शत्रु पर पीछे से आकर के विध्वंसात्मक आक्रमण करें, तो शत्रु सेना बाएं और दाएं दोनों तरफ से घिर जाती थी। इसलिए अक्सर बड़ा विदेशी इतिहासकारों ने कहा है, राजपूत लड़ना नहीं जानते थे, मरना जानते थे। क्यों? वो या तो रणक्षेत्र में रणगति को प्राप्त करना चाहते थे, वीरगति को प्राप्त करना चाहते थे, और या रणक्षेत्र में शहीद। दो ही उनके सामने विकल्प, या तो विजय श्री का वर्ण किया जाए या रणक्षेत्र में शहीद हो जाए। उनमें कूटनीतिक कौशल का उपयोग नहीं था करते थे वो कि एक बार अगर हम पराजय भी हो जाएंगे तो संगठित होकर के दूसरी बार मुगलों को परास्त कर सकते हैं, ऐसा नहीं। वो रणक्षेत्र में ही वीर गति को प्राप्त करना श्रेष्ठकर मानते थे। परिणाम क्या हुआ? खानवा के युद्ध में बाबर के पास कम सेना होते हुए भी, राजपूतों के पास भारी भरकम सेना होते हुए भी उन्हें पराजय का सामना करना पड़ा। पहली कौन सी थी? तुलगुमा वित्ती। तुलगुमा पत्ती में सेना को कितने? तीन भागों में बांटा जाता था। बाएं और दाएं पक्ष को क्या घूमकर के शत्रु पक्ष पर पीछे से आक्रमण करना पड़ता था। रिजर्व सेना उस समय काम में ली जाती थी जब उनमें से एक भाग थक जाता था, उनके स्थान पर उनको स्थानांतरित कर दिया जाता था। उस्मानी विधि, इसमें बड़ा दो गाड़ियों के बीच इतनी जगह रखी जाती थी कि जहां से तोपखाने को आसानी से रख करके शत्रु पक्ष पर आक्रमण किया जाए। गाड़ियों की संरचना खड़ी कर दी जाती थी, उनके मध्य जगह रखी जाती थी, वहां से शत्रु पक्ष के ऊपर आसानी से आक्रमण किया जा सकता था। ये थी उस्मानी विधि। पहला कौन सा था? पानीपत का प्रथम युद्ध। <clears throat> पानीपत के प्रथम कब युद्ध कब हुआ? 21 अप्रैल 1526 को बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य। दूसरा कौन सा था? खानवा का युद्ध कब हुआ? 16 मार्च 1527 को बाबर और राणा सांगा के मध्य, जिसमें राणा सांगा की पराजय हुई। बाबर ने इस युद्ध में कौन सी विधि का प्रयोग किया था? आपका उत्तर होगा तुलुगमा पत्ती और उस्मानी विधि। कई बार यह भी पूछ लेता है कि खानवा के युद्ध के उन दो प्रमुख मुस्लिम योद्धाओं के नाम बताइए जो बाबर की तरफ से न लड़ते हुए राणा सांगा की तरफ से युद्ध में भाग लिया था। वहां आपका नाम क्या होगा? <clears throat> हसन खां मेवाती और महमूद लोदी। इन्होंने पानीपत के युद्ध में बाबर के स्थान पर राणा सांगा के साथ मिलकर के युद्ध लड़ा था। और कई बार ये पूछ लेता है कि उस राजपूत सरदार का नाम बताइए जिसने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के प्राणों की रक्षा की थी। आपका उत्तर होगा झाला अज्जा। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछता है कि बाबर द्वारा लड़ा गया तीसरा प्रमुख युद्ध कौन सा था? वो होगा चंदेरी का युद्ध। कौन सा युद्ध था? चंदेरी का। यह युद्ध जनवरी 1528 में हुआ, जिसमें बाबर और मालवा के शासक मेदिनी राय के मध्य हुआ, जिसमें मेदिनी राय की पराजय हुई। बाबर द्वारा भारत में लड़ा गया चौथा युद्ध कौन सा था? घाघरा का युद्ध। ये 6 मई पंद्रह को लड़ा गया था। इसमें महमूद लोदी और नुसरत खां की संयुक्त सेना थी, एक तरफ बाबर था, इसमें भी उनको महमूद लोदी को परास्त होना पड़ा। इस युद्ध की एक विशेषता यह थी कि यह जल और थल दोनों में एक साथ लड़ा गया था और इस युद्ध में भी बाबर की विजय हुई थी। इसलिए बाबर पंद्रह क्या भारत में उसने चार प्रमुख युद्ध लड़े थे। 1521 में पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ता है, पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत का सॉरी पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत का प्रथम युद्ध, 1527 में खानवा का युद्ध, 1528 में चंदेरी का युद्ध और पंद्रह में घाघरा का युद्ध लड़ता है। भारत में उसका अधिकांश समय युद्धों में ही व्यतीत होता रहता है, इसलिए वो प्रशासन की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाता है और उसके कुछ समय के पश्चात ही उसकी 26 दिसंबर 1530 को मृत्यु हो जाती है। उसकी मृत्यु के पश्चात उसका बेटा राज्यारोहण करता है। लेकिन ये आपके इसमें शेष प्रश्न है वो मुगल काल की किसमें साहित्य में और मुगल काल की कला में और मुगल काल की अन्य विषयों से संबंधित है, जहां आपके साथ उन पर चर्चा की जाएगी। आज मैंने बाबर के साथ आपके साथ थोड़ी सी चर्चा की। अगली क्लास में अगले शासक के साथ इसके शेष रहे प्रश्नों और अगले शासक पर चर्चा करेंगे। शुक्रिया, धन्यवाद।